नमस्कार मेरा नाम है आफरीन खान और आप देख रहे हैं तेस्तरार नीज़ जहां पर दिखाई जाती है दिल्ली की तमाम बड़ी खबरे और अगर आप उनी खबरों को अपने मोबाईल पर देखना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से जाकर हमारी अप्लिकेशन तेस्तरार को इंस्टाल कर सकते है और दिल्ली से जुड़ी तमाम बड़ी खबरे अपने मोबाईल पर देख सकते हैं देखिया अमूमन जो जानवर होते हैं वो बेहदी प्यारे होते हैं हम सब को जानवरों से काफी लगाव भी होता है लेकिन आज का जो मैं मामला आपको बताने जा रहे हूं से सुनकर आपको भी बेहदी हैरानी हो सकती है जी हाँ इस वक्त में मौजूद हूँ दिल्ली के मोत बताया जा रहा है कि 5-6 कुतों ने उस बच्ची पर हमला बोल दिया और उसको बेहदी जखमी कर दिया जिसके बाद उस बच्ची को अस्पताल में भरती कराया गया जहां पर उसे मृत घोशित कर दिया गया देखे जब बच्ची के माता पिता से बात की गई इस मामले पर उन्होंने कहा कि बच्ची के हाथ में जो है कुरकुरे का एक पैकेट था और यह जो पूरी वारदा थे दो पहर धाई बच्ची के आसपास की बताई जा रही है बच्ची पार्क में खेल रही थी रोजाना की तरह ही बच्ची पार्क में खेल रही थी धाई बच्ची के देखा तो बच्ची की माह उसे बचाने के लिए भागी लेकिन जो कुटे थे उन कुटों से बच्ची की मा पर भी हमला बोल दिया इसके बाद जो बच्ची थी उसके पिता वहाँ पर आये और डंडो से जो है कुतों को महाँ से भगाया गया जिसके बाद बच्ची को लेकर वो लोग अस्पताल पहुचे जहां पर बच्ची को उम्रत गोशित कर दिया गया पर रहे हैं यहां पर बच्ची कहां तो रहा था खाने के लिए ते सब जिन देते थे बच्ची को खाने के लिए बच्ची ने दो रहा था किसके को राजितो रहा था झाहम को पते नहीं ओंस तो हमने रोवह की आवास्ना से फर नहीं अपनी बच्ची के पास आया तो पर मैं नुक्टी को हमने च्छाने गिये सज्टान हम पर हम ला कर दिया प्ला कर दिया अपर नम्य कि पापा को भूले干 yhtी लचमीद्ही उन्हीं लड़की 50 खार है यह व meglio difference एंद पर चंद फिर गण ना पर गड़ाएक सब्सक्रट टें करती लिया करते हैं पुनी शरीर सब्सक्राइए फरने हो अब पहले कबीने काटा पहले कब ने काटा अब पहले काटते थे तब तुम्हेरे समाझ में आते कि जोड़ दिया उनके खाने के लिए दे दिया तो उनके लाग दिया थे अब पहले काटा बची आप कितने साल की बच्ची थी ते बच्चे आप जोड़की चोटा सा है तो हम अपनी पास रखते हैं आप लोग यहां पर किस इज का काम कर देंकि हैं नि गुरा करते हैं यह जो पुत्ते थे यह कोई पालतू कुत्ते थे या मतलब ऐसे ही अब ऑर एक तो नहीं है देखिए आपको बता दूँ ये जो घटना बताई जा रही है ये 17 तारीक की बताई जा रही है दोपहर को धाई बज़े के तक्रीबन ये जो पूरी बारदा थे ये हुई धाई बज़े जो है बच्ची रोज की तरह ही पार्क में खेल रही थी जो बच्ची के माता-पिता है वो डीडिये का एक पार्क है उसी में काम करते हैं वही पर वो लोग रहा करते हैं और जो बच्ची है वो वही पर खेला करती थी और जिस दिन की ये बात है यानि की 17 तारीक की जो ये बात है बच्ची के माता-पिता के द्वारा बताया जा रहा है बच्ची कुरकुरे का प हो गई जिसके बाद बच्ची को बचाने के लिए ज्यैघ के मा भी पहुँच प्रशाषन प्रशाषन के उपपर ही इस मामले में किस तरह से कारवाही होगी और क्या जो प्रशाषन है वो इन चीजों को सुनिष्चित करेगा कि भविश्य में ऐसा कोई मामला जो है जैसे ये घटना हुई है कि एक तीन साल की मासूम बच्ची ने जो है अपनी जान गवा दी ऐसा कोई जो मामला है भविश्य में फिर से सामने ना आए तो अब ये सब कुछ इस मामले में देखने वाली एक बात होगी क्यामरा परसन आकाश शर्मा के साथ मैं आफरिन खान अगर आपको उमार ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूलें साथ ही हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इसके साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएं जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पोचे